Good morning first class, कैसे हो आप सब लोग बेटा? आज डेट है twenty fifth February two thousand twenty one. आज इंग्लिश का थोड़ा सा काम है आपका बेटा। आज आपको क्या करना है, ये देखिए, ये एक एप्पल बना हुआ है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। आपको ये एप्पल ड्रॉ करना है अच्छा सा, और आपको इसमें कलर भी करना है, ठीक है बेटा। आप दूसरे पेज पे भी इसे बड़ा सा एक एप्पल ड्रॉ कर सकते हैं, इस एप्पल में आपको कलर करना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आंसर्स हैं, दो क्वेश्चन आंसर्स हैं इसके, और हार्ड वर्ड्स हैं। आपको ये याद करना है और अपनी कॉपी में लिखना है। कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। Where is the apple, question number first है where is the apple. Where का मतलब कहाँ है एप्पल, कहाँ। वेयर का मतलब कहाँ, तो where is the apple, answer है ऑन the tree. इसका मतलब क्या होता है ऑन the tree का? ऑन का मतलब होता है ऊपर, यानी कि ऑन the tree का मतलब क्या हो गया, ट्री का मतलब पेड़ होता है। ऑन the tree यानी कि पेड़ के ऊपर, सबको पता है पेड़ के ऊपर ही होता है एप्पल। तो एप्पल कहां पर है? ऑन the tree, यानी कि पेड़ के ऊपर। Question number two, where is the boy. Where का मतलब मैंने बता दिया कहां, तो वेयर is the boy यानी कि लड़का कहां है। आंसर है अंडर the tree. Tree का मतलब पेड़ होता है। अब ऊपर ऑन लिखा है और नीचे अंडर लिखा है। अंडर का मतलब क्या हो गया? ऑन का मतलब तो ऊपर होता है, अंडर का मतलब नीचे, यानी कि पेड़ के नीचे लड़का है, अंडर the tree. Under का मतलब नीचे, ऑन का मतलब ऊपर। आप ये कॉन्सेप्ट ऑन और अंडर का बेटा समझ लीजिए, ठीक है बेटा। तो आपको ये अपनी कॉपी में लिखना है, अच्छी हैंडराइटिंग में याद भी करना है, और ये एप्पल बना के ड्रॉ भी करना है। फिर ये जो हार्ड वर्ड्स लिखे हैं ये वाले, आपको ये हार्ड वर्ड जो फोर हार्ड वर्ड्स हैं, A double P L E apple है, तो आप थ्री टाइम्स एप्पल लिखेंगे ऐसे ही, वन टू थ्री यहाँ एप्पल लिखेंगे आप। ये लिखा है U N D E R under, तो आप यहाँ पे अंडर लिखेंगे, यहाँ भी अंडर लिखेंगे और यहाँ भी अंडर लिखेंगे। यहाँ लिखा है ट्री, तो थ्री टाइम्स आप ट्री लिखेंगे। फिर है बॉय, थ्री टाइम्स आप बॉय लिखेंगे। यही आपका आज का काम रहेगा बेटा। मिलता हूँ आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.